हलो वेलकम तो स्पीकॉमर्स क्लसेज आज मैं स्टार्ट करें के न्यू चाप्टर इस इंकम फ्रॉम सालरी इंकम फ्रॉम सालरी ना बिसिकली ये चाप्टर इंकम फ्रॉम सालरी के बिस पह है और के उरे कंडिसन की बात करूं अगर कि एक कंडीन सेटीस्षाड हो जाए तो वह इंकम् फ्रॉम सालरी के हैड में आ जाएगी कोई बी इंकम हो अछिके लिए to employee is, comes under the head, income from salary, right, employer ने employee को कुछ भी दिया, तो वो income from salary के head में आएगा, right, for example, Mr. X, Y Limited में काम कर रहा है, तो Y Limited ये employer है, और ये employee है, तो ये जो relation है, ये income from salary का है, किसको salary मिल रही है, कहां से, Y Limited से, ये income from salary है, example number 2 लेते हैं, Mr. X को salary मिल रही है, माल लेजिए, X, Y Limited से, और ये partnership firm है, partnership firm है, और Mr. X वहाँ पर क्या है, पार्टनर है, अब देखें, यहाँ पर भी इसको salary मिल रही है, लेकिन ये salary income from salary में नहीं आएगा, right है न, क्योंकि ये partnership firm में partner है, नहीं employee, इसके लिए, ये income from salary का part नहीं है, C, third बात करते हैं, Mr. X, जो की MLA है, इसको भी salary मिल रही है, कहां से, government के पास से, right है न, ये भी income from salary का part नहीं है, कि भी government उसके employer नहीं है, बात समझ में आ रही है, तो सबसे important चीज़ क्या है, employer और employee का relation होना चाहिए, तो ही वो income from salary होगा, वरना वो income from salary में नहीं आएगा, clear है, नहीं, अब हम start करते है, income from salary की theory, right है, तो सबसे बड़ा chapter अगर कुछ है, तो ये income from salary है, right है, कुछ code words के तुरू हम लोग easy way में जाएंगे, right है, अब ये chapter में हमें क्या-क्या सीखना है, पहले वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम एक ही करके individually सीखेंगे सबको, पहला basic salary, दूसरा, advance salary, third, a year of salary, bonus, commission, allowance, right, perquisites, then provident fund deduction under section 16 or retirement benefit इतनी सारी चीज है इतनी सारी चीज है अब दिर दिर करके हम एक चीज को cover करेंगे एक बार theory हो जाएगे तो हम practical समस्की तरफ चलेंगे ठीक है ना सबसे पहला बेसिक सालरी बेसिक सालरी अगर इफ बेसिक सालरी इस गिवन इन नेट सो वी हैव तो convert into the gross ठीक है ना और यह हमेशा क्या होगी taxable मतलब अगर बेसिक सालरी हमें नेट में दिये हो कि तो हम सो ग्रॉस में convert करेंगे मतलब अगर बेसिक सालरी में से कोई भी चीज माइनस हुई है तो उस चीज़को हम एड करेंगे फॉर एक्जाम्पल समझते हैं सबसकिज़े कि बेसिक सालरी दिये हुई है 10,000 ठीक है ना इसमें से लेस हो चुका है हमारा पीएफ 1000 इसमें से लेस हो गया हमारा होम लोन मालेजी होम लोन भी हमने लिया हुआ है होम लोन का यह हमाए 2000 तो हमारा अंसर आगया 7,000 तो यह नेट है तो हम जो इंकम फ्रम सैलरी में टैक्सिबल करेंगे वह 7,000 को नहीं करेंगे हम किसको करेंगे 10,000 को क्योंकि वह वह ग्रॉस में चाहिए तो हम लिखेंगे बेसिक सालरी नेट कितना है 7,000 और जो जो चीज़े लेस हुए तो इसको में एड कर देंगे पीफ को और होम लोन को पीफ मानले यह 1,000 है दिया हुआ है और यह 2,000 तो यह आगया 10,000 इसको हम बोलेंगे ग्रॉस basic salary तो taxable यह amount है ना कि यह clear है इसलिए तो if basic salary is given in net so we have to convert into the gross यह होगे आपका पहला basic salary तो basically basic salary क्या होता है taxable तो taxable कब होगा जब वह cross में होगा तो gross में convert करके फिर आम इसको taxable करेंगे लेकिन होगा क्या टैकसेबल चैए दूसरा आपका गया कि एडवांस सैलरी एडवांस सैलरी का रूल क्या अगर आपको रिसीव्ट हो गया मतलब रिसीव्ट है तो वह टैकसेबल कर दो और आपको वो receivable है मतलब मिलेगा तो हम ignore करेंगे ठीक है ना तो advance salary receipt है तो taxable receivable है तो ignore third Arrere of salary Arrere of salary same चीज़ अगर वो आपको receipt हो गई है तो taxable करो और अगर वो receivable है तो ignore करो ठीक है ना फिर आगया fourth आपका bonus same चीज़ अगर bonus receipt है तो taxable कर दो और अगर वो receivable है मतलब मिलने वाला है तो ignore करो जब तक नहीं मिलेगा तब तक कोई tax नहीं clear है तो हम आगे बढ़ते हैं ये चार चीज़ सबची में आगी आगे बढ़ते हैं commission की तरफ अगे बढ़ते हैं फिफ्ट इस commission commission रिसीब्ट हो गई तो taxable है और अगर ये receivable होगी तो भी ये taxable है मतलब commission मिले या मिलेगा दोनों के इसमें taxable है clear है तो ये होगी आपका receipt हम बात करते हैं allowance की चले six था ही हमारा allowance allowance में two parts हमें जो allowance मिलेगा या तो वो हमारे office purpose के लिए होगा या तो वो हमारे personal purpose के लिए होगा employee हमें दो चीज़ के लिए allowance देता है एक तो office के लिए दूसरा personal purpose के लिए office के लिए हम यूज़ करेंगे shortcut cut herd cut herd और personal के लिए उसकरी के c3 th तो सबसे पहले c conveyance allowance अटेके नए तेके ना uniform allowance T D. Travelling Allowance H. Helper Allowance R. Research Allowance D. Daily Allowance Right है? यह सब के सब Allowance क्या होते है? Exempt यह सब के सब Allowance क्या होते है? Exempt Under Section 10 Sub Section 14 मतला यह सब के सब Allowance क्या होंगे? Exempt होंगे? section 10 subsection 14 के हिसाब से clear है अच्छा सर यह तो बता कितना exempt होगा exempt is equal to amount spent माल लीजिए कि convince allowance आपको मिला है 100 रुपया employer ने employer कितना दिया 100 रुपया और आपने खर्चे कि 90 रुपय तो 90 रुपय exempt हो जाएंगे और 10 रुपय क्या हो जाएंगे taxable clear है uniform allowance आपको मिले 1000 रुपया अपने खर्चे कि 800 रुपया 200 रुपय क्या हो जाएंगे taxable यह हो गया आपका office purpose अब हम बात करते है पर्सनल पर्पस तो सबसे पहले C Committation allowance अगर कोई normal person है तो उसको 1600 रुपय पर मंथ exempt होगे और वह ही अगर वह हैंडीकाप्ट है तो उसको 3200 रुपय पर मंथ exempt होगे ठीक है ना फिर एक और C चिल्डरेन एजुकेशन अलाविंज रुल्स है दन वापसे C चिल्रन फोस्तल अलाविंज माक्सिमम रुपीज 300 पर मन्थ पर चाल्ड माक्सिमम 2 चाल्ड ठीक है ना फिर आगे आपसे T ट्राइबल एरिया अलावन्स और एंड में आ गया H House Rent अलावन्स यह आएगा एक्जेम्ट अंडर सेक्षिन 10, 13, A बाकी सब 10, 14 यानि यह सब 10, 14 है जो कि यह है यह भी किसमे आएगा 10, 14 में यह भी किसमे आएगा 10, 14 में यह भी आएगा 10, 14 में और यह भी आएगा 10, 14 में ठीक है ना अब हम बात करते हैं House rent allowance की So एक्जेम्ट अमाउंट विल बी गिवन इन इन ग्वेस्टिन So यहाँ पर एक्जेम्ट अमाउंट विल बी गिवन इन क्वेस्टिन रड़े ना अगर सम्मे नहीं दिया है तो वो क्या हो जाएगा इफ नॉट गिवन तो वो हो जाएगा टैक्सेबल बराबर है मान लिजे House rent allowance आपको 1000 रुपे दिया है और एक्जेम्ट अमाउंट सम्मे दिया है 200 रुपे तो वो क्या हो जाएगा 200 रुपे टैक्सेबल हो जाएगा अगर किसी allowance का नाम आता है तो हम क्या करेंगे इसको टैक्सेबल करेंगे यह allowance के अलावा अगर दूसरा कोई allowance आएगा तो उसको हम क्या करेंगे टैक्सेबल करेंगे अभी तक हमने छेज़ यह देख लिए बेसिक सैलरी एडवांस और यह बोनस सैवनथ वाली धियरी लुओ पहले डिटैक्षण देख लेते हैं बाद में आँगे बढ़ते हैं डिटैक्षण अंडर सेक्षण 16 कि आट तो डिटैक्षण अंडर सेक्षण 16 में हमारे पास तीन डिटैक्षण 161, 16 dedicated to और 16 you all पहला था स्टांडर्ड डिडेक्शन दूसरा हो गया एंटर्टेन्मेंट अलाविंस और तीसरा हो गया प्रक्रोथेशनल टैक्ष अगर अगर इस्टैंडर्ड डिडेक्शन तो अब डेलीटेड है तो यह हमें अब नहीं पढ़ attorneys थी और एंटर्टेन्मेंट अलाविंस और प्रक्रोथेशनल चम्हार है तो पहले हम देखेंगे entertainment allowance entertainment allowance entertainment allowance में two parts पहला government employee और दूसरा non-government employee अगर government employee है तो पहले उसको taxable करो फिर उसको deduction दो वही अगर वो non-government है तो पहले उसको taxable करो और उनको no deduction ठीक है ना अब हम समझते हैं ठीक है ना सर समझ में यहां एक्जामपल समझते हैं for example समझ में दिया है entertainment allowance एक हजार रुपए ठीक है ना basic salary है आपका मान लेजिए छे हजार रुपए ठीक है आप हैं पहले government employee हम दोनों के लिए बात करते हैं पहले government के लिए बात करेंगे और यह non government के लिए तो पहले हम क्या करेंगे यहां पे दुनों जगह पे टेक्सिबल लिखा हुआ है तो पहले हम लिखेंगे entertainment allowance रुपए इसके लिए भी और इसके लिए भी entertainment allowance रुपए ठीक है फिर हम देंगे less deduction under section 16 less deduction under section 16 इसको कोई deduction नहीं इसके लिए 1000 रुपई क्या हो जाएंगे taxable इसके लिए deduction नहीं क्यों says government का है government के rules क्या थे rules यह थे maximum 5,000 maximum 5,000 actual amount actual amount कितना मिला, 1000 रुपई और तीसरा rule था, 1.5th into basic salary तो 6,000 का 1.5th य Neg ia only 1200 रुपई विचेवर इस लोवर थाउजन तो पूरे थाउजन रुपे यहां से माफ हो गया और यह टैक्स भरेगा नेल अमाउंट पे क्लियर है बासमेज में आई तो यह हो गया आपका एंटेटेन्मेंट अलावेंस की थियरी यह तो जासे एक्जांपल था समझने के लिए जब समस्टाट करेंगे तो इसको डीप में समझेंगे फिलाला में सिर्फ इतना याद रखना एंटेटेन्मा अलावेंस गॉवर्मेंट नॉन गॉवर्मेंट गॉवर्मेंट तो टैक्से बल करो फिर डिडेक्शन तो नॉन गॉवर्मेंट तो टैक्से बल कर 16.3 professional tax professional tax may be two parts paid by employee paid by employer employer यहाँ पर two possibilities है या तो employee खुद पे करेगा या तो उसका पैसा employer देगा अगर employee ने paid किया है तो not taxable यानि include नहीं करेंगे only deduction सिर्फ deduction देंगे और employer ने pay किया है तो पहले क्या करो taxable करो फिर क्या करो deduction दे दो clear है सर्फ समझ में नहीं आया example समझते है मान लेजिए है PF वन थाउजन ठीक है ना तो हम दोनों के case में जाते हैं यहाँ पर पेड़ बाय एंप्लोई और यह हो गया पेड़ बाय एंप्लोईर अगर अगर एंप्लोई पेड करेगा तो पहले क्या करो प्रोफेशनल टैक्स टैक्सेबल फिर डिदेक्शन अंडर सेक्शन सिक्स्टीन स्वरी एंप्लोई ने पेड किया तो नॉट टैक्सेबल हतलब निल और फिर दिदेक्शन देदो तो यह अंशर आएगा माइनस में वन थाउजन और यहाँ पे बात करें तो प्रोफेशनल टैक्स पहले एंप्लोई ने पेड करो टैक्सेबल करो फिर लेस डिदेक्शन वन थाउजन तो यह आजाएगा निल मत समझ मैं आपको यह हो गया आपका अब हम बात करेंगे प्रोफेशनल टैक्स चले आगे बढ़ते हैं यह हो गया हमारा यह हो गया यह हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया अब हम बात करेंगे प्रोफेशनल टैक्स चले आगे बढ़ते हैं यह हो गया हमारा यह हो गया यह हो गया यह भी हो गया अलाविंस भ प्रोविडेंट फंड में पॉसिबिलेटिस क्या है ठीक है न पहला हम पैसे जमा करेंगे कहां पे SPF में या PPF में एक ही बात है दूसरा हो जाएगा RPF में और तीसरा हो जाएगा UPF में इसकों बोलते है पॉब्लिक प्रोविडेंट फंड, स्टाचिचरी प्रोविडेंट फंड, RPF रिकर्गनाईज प्रोविडेंट फंड और अन्रिकर्गनाईज प्रोविडेंट फंड Section 10, Subsection 11, Section 10, Subsection 12, Section 17, Subsection 3 ठीक है Now, PF का मतलब क्या? आपके लिए PF में पैसा या तो आप खुद जमा करेंगे या तो Employer आपके नाम पे पैसा जमा करेंगा ठीक है ना? तो पहला Condition Contribution by Employee और अगर Employee अपने नाम पे पैसा जमा करेंगा तो वो तो उसके नाम उसके लिए क्या है? वो Expense है बराबर है यह चाप्टर में उसको Ignore करेंगे योकि Income तो होई नहीं रही है Ignore ठीक है न? वही Employee के Contribution पर Interest मिल रहा तो Interest on Employee Contribution Employee ने जो पैसा जमा किया उसके उसको Interest मिला तो वो Income from Other Sources में जाएगा ना ही किस Salary में इसके लिए हम Salary Chapter में उसको क्या करेंगे? Ignored ठीक है न? देखिए Income from Salary का एकी रूल था कि Employee से कुछ मिलेगा तब हम Taxable करेंगे तो यह पैसा PFO ले दे रहे हैं नहीं कि हमारा Employee इसके लिए यहां पर यह इग्नोर हो गया अब हम बात करते हैं Contribution by Employer पैसा किसे जमा किया? Employer ने ठीक है न? Employer ने पैसा जमा किया और आपके नाम पर SPF में पैसा रखा तो वो exempt होगा Section 10, Subsection 11 में वही अगर वो RPF में पैसा जमा करेगा तो वो exempt होगा पर उसके कुछ limit है कितना? 12% Of किसका? Basic salary plus DA plus turnover commission basic salary plus DNS allowance plus turnover commission इतना amount expense होगा और यहां पर भी वो क्या होगा? exempt होगा क्लिया रहा यहां? यहांने RPF की यह एक चीज़ आपको याद रखनी है पूरे प्रविंट की थेहरी में अभी तक फिलाल ठीक है न? आगे बढ़ते हैं Next Interest on Employer Contribution Employer के Contribution पर Interest मिला तो यह हो जाएगा exempt यह भी हो जाएगा exempt बट कुछ rules है 9.5% ठीक है न? जितना आपको Interest मिला उसका 9.5% क्या हो जाएगा? exempted मतब जो भी amount आपने investment किया उसका 9.5% exempt होगा और यहाँ पर भी यह exempt है यह दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है और end में जब यह पैसा आपको मिलेगा lump sum amount तो यह वाले case में यह exempt है क्योंकि government के पास है यह वाले case में भी यह exempt है और यहाँ पर यह taxable हो जाएगा ठीक है न? क्योंकि यह Unrecognized Provident Fund है तो इसका मतलब हो गया Statutory Provident Fund यह तो हम Public Provident Fund कहेंगे RPF का मतलब Recognized Provident Fund और इसका मतलब Unrecognized Provident Fund क्लियर है? सो हमें याद क्या रखना है सिर्फ यह दो चीज़ प्रोविरेंट की थियरी में salary chapter में दूची ज़्याद रखनी है contribution by employer वह किसमे RPF में तो वह exempt होगा और वहीं उस पर interest मिलेगा तो वह exempt होगा 9.5% तक क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अभी तक हमारा प्रोविंट फंड हो गया बजगे हैं दो चीज़े परक्विसिट और रेटार्मेंट पहले हम कुछ सम्स कर लेंगे उसके बाद हम पॉक्विसिट और रेटार्मेंट बेनेफिट पह जाएंगे क्लियर है? नेक्स लेक्चर में हम इसके कुछ सम्स देखेंगे उसके बाद हम आगे की तरही देखेंगे